नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विशाल और आप सबका स्वागत है Stockbox के वीकली मार्केट आउटलुक वीडियो में। यहाँ पर हम एनालाइज करने वाले हैं कि निफ्टी और बैंक निफ्टी में ट्रेड करने के लिए लॉजिकली कौन-कौन से लेवल्स इंपॉर्टेंट है, कहाँ पर आप फंसने से आपको बचना चाहिए, क्योंकि ऑप्शन बायस स्पेसिफिकली ट्रैप बहुत जल्दी हो जाते हैं। आप देखिए कि ज़्यादातर लॉस इनका रेंज बाउंड मार्केट में होता है, ट्रेंडिंग मार्केट में नहीं होता है। और मार्केट क्योंकि रेंज बाउंड हो जाती है ऐसे वक्त पे, तो यहाँ ट्रैप होने के चांसेस बहुत हैं। और जब रिकवरी आती है यहाँ से तो लगता है कि मार्केट अब बुलिश हो जाएगी, नीचे जाता है तो लगता है मार्केट बीस हज़ार चली जाएगी। तो इससे कैसे आप बच सकते हैं, इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। शुरुआत करूंगा मैं सबसे पहले निफ्टी से। अब देखिए निफ्टी की क्लोजिंग आई है तेईस हज़ार पाँच सौ बत्तीस पर, ये निफ्टी का क्लोजिंग रहा है। एंड, अ, अगर आप देखेंगे तो सपोर्ट यहाँ पे निफ्टी के लिए बड़ा रहने वाला है। निफ्टी का जो सपोर्ट है वो बाईस हज़ार नौ सौ पर है। तो अगर आप यहाँ से लॉन्ग पोजीशन अगर लेने की सोच रहे हैं तो सबसे पहले तो हमें लगता है कि ये लॉन्ग पोजीशन लेने के लिए ना ये सबसे बेकार जगह है। ये देखिए, ये जो एरिया मैं मार्क कर रहा हूँ, यहाँ पे लॉन्ग पोजीशन लेना है जो है रिस्की है, आप ट्रैप बड़ी जल्दी हो सकते हैं। अब यहाँ पे सपोर्ट कितना है, बाईस नौ सौ। तो लॉन्ग पोजीशन के लिए जो है ऊपर ब्रेकआउट के लिए एक तो तेईस हज़ार आठ सौ सबसे पहला रेजिस्टेंस रहेगा। अगर आपने लॉन्ग पोजीशन लिया है, लेट्स से सपोर्ट के आसपास ले रहे हैं, जो कि काफी बढ़िया रेंज रहेगा, तो रेजिस्टेंस वन आपका क्या है, तेईस हज़ार आठ सौ। और अगर तेईस हज़ार आठ सौ क्रॉस करता है एंड चौबीस हज़ार दो सौ पे इसको दूसरा रेजिस्टेंस मिलेगा। तो ये दो रेजिस्टेंस आप ध्यान रखिए, लेकिन बस ये देखना है कि यहाँ पे आप ट्रैप ना हो। तो जब ये दो रेजिस्टेंस अगर आप देखेंगे तो निफ्टी जब तक कि चौबीस दो सौ के ऊपर नहीं जाती है ना, तब तक आप मान के चलिए कि यहाँ पे बहुत बुलिश मार्केट नहीं है टेक्निकली, ठीक है। तो टेक्निकली बुलिश तभी होगी जब चौबीस दो सौ के ऊपर का हमारा लेवल हमें देखने को मिलेगा। उससे पहले आप यहाँ पर अगर बाय करने बैठ जाते हैं तब भी आप ट्रैप हो सकते हैं, यहाँ पर आप बाय करने के लिए बैठ जाते हैं तब भी ट्रैप हो सकते हैं। तो ये एरिया जो है ये भी रिस्की है, लेकिन आपको बाय किस तरीके से करना है, यहाँ पे बाय जब नीचे मिले ना मार्केट आपको तभी करना होगा, जब तक कि चौबीस दो सौ क्रॉस नहीं होता है। तेईस आठ सौ के ऊपर आप बाय कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे टारगेट चौबीस दो सौ तक, दो सौ तक ही रखने पड़ेंगे। सपोर्ट आपका सबसे बड़ा यही है बाईस नौ सौ। तो बाई करने में एक प्रॉब्लम ये भी है लॉन्ग पोजीशन में यहाँ पे कि यहाँ पे बड़ा ही मैं कहूँगा काफ़ी बड़ा आपको स्टॉप लॉस रखना पड़ेगा। शॉर्ट पोजीशंस में अगर आप देखते हैं तो बाईस नौ सौ तक सपोर्ट है, तो यहाँ से निफ्टी बाईस नौ सौ तक आ जाए कोई बड़ी बात नहीं होगी। एंड यहाँ पर लेकिन, अ, आसान नहीं होगा बाईस नौ सौ का लेवल टूटना, इतनी जल्दी आपको नहीं देखने को मिलेगा। तो हम इस हफ्ते की क्योंकि, क्योंकि बात कर रहे हैं तो इस हफ्ते वो मुश्किल है। फिर मैं आ जाता हूँ बैंक निफ्टी पर। बैंक निफ्टी पर अगर आप देखेंगे अभी पचास हज़ार एक सौ One seven nine point five, तो 180 का लेवल है, आप समझ लीजिए 50,180 का। एंड यहाँ पे भी देखिए नीचे की तरफ जो सपोर्ट है बैंक निफ्टी का वो 49,700 पर है। 49,700 अभी तक बैंक निफ्टी ने टच नहीं किया है। निफ्टी के कंपैरिजन में बैंक निफ्टी थोड़ा बढ़िया रहा है। अगर आप देखेंगे मोमेंटम पिछले दो दिन में सेलिंग आई, लेकिन उससे पहले तो बैंक निफ्टी एक्चुअली काफ़ी अच्छा सस्टेन कर रहा था एंड पूरे मार्केट को भी सस्टेन करके रखा था बैंक निफ्टी ने। तो इक्यावन पाँच सौ के ऊपर जब तक बैंक निफ्टी ना जाए आपको ये मान के चलना है कि मार्केट टेक्निकली वीक है। तो लॉन्ग पोजीशंस बनाए तो ज़्यादा बड़े टारगेट नहीं रखने हैं उसके। आप ध्यान रखें, जितने लोग लॉन्ग पोजीशंस बना रहे हैं ऐसा नहीं कि वो पैसा नहीं कमा रहे हैं। दिक्कत यह है कि जब बाय वाले बाय में बैठते हैं उनको लगता है बस यहीं से मार्केट हाई पे चली जाएगी, वो पोजीशन क्लोज नहीं करते हैं। तो ये गलती कभी नहीं करनी है। और इसके अलावा नीचे अगर सपोर्ट आपको देखना है तो छोटा ही सपोर्ट है, 49,700 का सपोर्ट है, ये लेवल ज़्यादा दूर नहीं है। तो यहाँ पे बाय करने में रिस्क रिवॉर्ड अच्छा है, सेल करने में रिस्क रिवॉर्ड थोड़ा खराब है, लेकिन प्रोबेबिलिटी आपको देखना होगा कि क्या होता है, क्योंकि निफ्टी भी हमने देखा कि 200 डीएमए के आसपास आ चुकी है, तो आसपास चल रही है यहाँ से, तो हो सकता है यहाँ हमें थोड़ी रिकवरी देखने को मिल जाए। लेकिन ट्रेड वही कर पाएगा जो प्रॉपर रिस्क मैनेजमेंट करेगा, क्योंकि मार्केट के ऊपर जाना और आपका कॉल बाय कर लेने का मतलब ये नहीं कि आप पैसे कमा लेंगे। ऑप्शंस में रिस्क मैनेजमेंट बहुत इंपॉर्टेंट है, आप गलत भी कई बार होंगे। आज के लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो ज़रूर इसे लाइक कर लीजिए और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आप ऐसी वीडियोस और अपने यूट्यूब फीड में देखना चाहते हैं तो। आप सबका बहुत-बहुत धन्यवाद।